नमस्कार साथियों, वेदांत एकेडमी के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं बेसिक्स की सीरीज़ में Ladder Fraction या सीढ़ी भिन्न। अब इसमें जो क्वेश्चंस हैं, लगभग हर एग्ज़ाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसमें रिसेंट में जो एग्ज़ाम हुआ 2020 में, 2019 का ssc का मेंस, उसमें भी एक क्वेश्चंस पूछे गए हैं। दोनों दिन क्वेश्चन पूछा गया है, तो वो क्वेश्चन भी हमने इसमें शामिल कर लिए हैं। चलते हैं, हम डिस्कस करते हैं इन क्वेश्चंस को। अगर यूँ अगर स्टेप बाय स्टेप क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा तो इसमें काफ़ी टाइम लगेगा। अब हम देखते हैं सीधे हम इस क्वेश्चन को किस तरह से कर सकते हैं। इसका बेसिक हम आज डिस्कस नहीं कर रहे हैं, जब पूरी डिटेल में बताया जाएगा तब हम उसकी बात करेंगे। अभी हम समझते हैं क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है। यहाँ हम सबसे नीचे से हम इस क्वेश्चन को उठाएंगे। नीचे लिखा है वन और एक्स, नीचे लिखा है वन और एक्स। फिर उसके बाद कितने स्टेप बचे हैं, एक प्लस का, दूसरा प्लस का, तीसरा प्लस का, चौथा प्लस का, चार स्टेप इसमें बचे हुए हैं। तो चार स्टेप अगर हमारे बचे हैं तो हमने चार ब्लैंक बना लिए, ये चार ब्लैंक हमने बना लिए, ये चार स्टेप अपन को लिखना है। याद रखेंगे, एक स्टेप, दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप, चौथा स्टेप। और ये स्टेप अपन को कैसे लिखना है, प्लस करके लिखना है। तो अपन यहाँ क्या कर लेंगे, प्लस, ये साइन लगा लेंगे अपन, दो, तीन और चार। अगले स्टेप पर जाएंगे अपन प्लस करके। अब यहाँ सभी जगह क्या है, वन, तो जो इंटू होने वाली कहानी है वो है वन। यहाँ लिखी जाएगी इंटू होने वाली कहानी, और बोर्ड मास के हिसाब से पहले इंटू किया जाता है, उसके बाद में प्लस किया जाता है। तो इंटू वन हो रहा है, अपन लिखें या नहीं लिखें, एक से गुणा करें या ना करें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ हम सीधी कहानी अपनी चलने देंगे। अब वन का इंटू से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, पिछला वाला स्टेप हमें उसमें जोड़ना होता है। तो x plus one, अगला स्टेप क्या हो जाएगा हमारा, x plus one, फिर से इंटू वन है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस पिछला स्टेप प्लस करना है। पिछला स्टेप क्या है, x, इसमें वापस x plus करोगे तो x और x जुड़कर कितना हो जाएगा, टू एक्स प्लस वन। फिर हम आगे बढ़ेंगे, इसमें आगे बढ़ेंगे, पिछला वाला स्टेप प्लस करना है, वन का इंटू से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पिछला वाला स्टेप प्लस करोगे, एक बार x इसमें आएगा तो x कितना हो जाएगा, थ्री एक्स, और वन इसमें आके जुड़ेगा कितना होगा, टू। फिर से इसी स्टेप को फिर से दोहराना पड़ेगा अपन को, फिर से दोहरा दोहरा देते हैं अपन, टू एक्स इसमें जुड़ेगा, थ्री एक्स में कितना हो जाएगा, फाइव एक्स, और वन टू में जुड़ेगा कितना हो जाएगा, थ्री। अब आते हैं हम आंसर पर। आंसर पर भी वैसे ही चलेंगे जैसे यहाँ अपन ने स्टार्ट किया था। आंसर ये ऊपर वाला स्टेप हो जाएगा और नीचे वाला स्टेप ये हो जाएगा। तो फाइनल आंसर होगा अपना five x plus three upon three x plus two, ये हमारा आंसर बनेगा।
अब आपको किसी भी स्टेप में कहीं पर भी लगता है तो आप इसको वापस से देखेंगे, समझ में आएगा। एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं हम। चार स्टेप यहाँ पर है, चारों प्लस में हमने चार ब्लैंक स्पेस बना लिए। प्लस करना है बीच, सभी के बीच में प्लस का साइन है, हमने प्लस लगा लिया। माइनस होता हम माइनस लगा लेते। जो हमें करना होता है पिछले स्टेप से करना होता है, और इंटू वाला जो जितने का इंटू करना है वो यहाँ लिख लेते हैं। इंटू पहले किया जाएगा, उसके बाद में प्लस या माइनस किया जाएगा पिछले स्टेप के साथ में। तो ये क्वेश्चन उम्मीद है समझ आ गया होगा, अगर ये नहीं आया अगले क्वेश्चन में क्लियर हो जाएगा। सफिशियंट एग्जाम्पल लिए जिसमें रिसेंट के जो 2019 के मेंस के क्वेश्चन है वो भी इसमें शामिल किए गए। फिर एग्जाम्पल लिया अपन ने, ये शायद सेम क्वेश्चन फिर से रिपीट हो गया है। हाँ, सेम क्वेश्चन आ गया है, कोई बात नहीं, आगे बढ़ेंगे। सफिशिएंट क्वेश्चंस हैं अपने पास। ये क्वेश्चन लेते हैं अपन, one plus one by one plus one by one plus one by five. अब इसमें हमने देखा कहाँ से कहानी स्टार्ट हो रही है, सबसे नीचे वन और फाइव से। वन और फाइव से स्टार्ट हुई कहानी, कितने स्टेप, एक दो और तीन। हमने तीन ब्लैंक स्पेस बना लिए। तीन ब्लैंक स्पेस बनाने के बाद फिर हमने देखा साइन क्या है बीच में तीनों के, प्लस प्लस प्लस, तो हमने बीच में प्लस लगा दिया। और ये किसके साथ होगा, पिछले स्टेप के साथ में। इंटू किसका है, वन का, into one into one into one. देखते हैं इंटू से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वन का इंटू कोई मतलब नहीं है, बस क्या करना है, पिछला वाला स्टेप प्लस करना है। पाँच में एक जोड़ोगे छः हो जाएगा, फिर छः में पाँच जोड़ोगे ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह में छः जोड़ोगे सत्रह हो जाएगा। आंसर क्या होगा, सेवनटीन बाय इलेवन। लास्ट और लास्ट, लास्ट से पहले वाले का रेशियो वो हमारा आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर बन जाएगा सेवनटीन बाय इलेवन। आगे बढ़ेंगे हम, ये क्वेश्चन आ गया माइनस वाला, इसमें सभी स्टेप माइनस में है, बीच में प्लस माइनस में भी होगा, चलेगा, देखेंगे हम आगे चल के। अब स्टार्ट कर रहा है वो वन से, फिर x, और कितना स्टेप, एक दो तीन चार, चार स्टेप हैं, चार स्पेस बना लिए हमने, ये चार स्टेप, और सभी में क्या है, इंटू वन है, इंटू वन है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस क्या है बीच में माइनस, तो माइनस लगा लेते हैं हम। इस, इसमें से पिछला स्टेप माइनस करोगे x माइनस वन, अगला स्टेप x माइनस वन में से ये माइनस करोगे, जब x माइनस वन में से x माइनस करोगे तो x कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा अकेला माइनस वन, ये बचा माइनस वन। आगे बढ़ेंगे हम, माइनस वन में से फिर से क्या माइनस करना है, x माइनस वन। अब देखो माइनस वन माइनस क्या करना है, x माइनस वन, बाहर माइनस लगे होने का मतलब है अंदर का साइन चेंज हो जाएगा, ये होगा minus one minus x plus one. अब प्लस का वन और माइनस का वन कट जाएगा, अकेला क्या बचेगा, माइनस का एक्स, ये बचा माइनस का एक्स। अब अगले स्टेप में क्या करना है, पिछला स्टेप माइनस करना है, तो क्या माइनस करना है, माइनस का एक्स में से क्या माइनस करना है, माइनस का वन, तो क्या बचेगा ये minus x plus one, minus x plus का वन। अब चलते हैं आंसर लिखने के लिए। Last step upon second last step, minus x plus one upon minus का एक्स। अब फ्रैक्शन में माइनस नीचे तो नहीं लिखा जाएगा, तो नीचे वाले माइनस को ऊपर ले जाएंगे तो ऊपर के सारे साइन चेंज हो जाएंगे। क्या हो जाएगा, x minus one upon x, ये हमारा आंसर बनेगा। अब ये तब है, एक मिनट का टाइम, डेढ़ मिनट का टाइम तब लग रहा है जब आपको ये समझाया जा रहा है, आप लोगों को कन्विंस किया जा रहा है। अगर आप करोगे इसमें ज़्यादा से ज़्यादा तीस सेकंड और बीस सेकंड का टाइम लगेगा, अगर घटाना आपका ठीक ठाक है तो। आगे बढ़ेंगे हम, तीन स्टेप का क्वेश्चन आ गया, तीन स्टेप के क्वेश्चन को लिखते हैं। वन एक्स, तीनों ब्लैंक लिख लिए, फिर माइनस करना है, तीनों जगह माइनस करना है, एक्स में से वन माइनस करोगे एक्स माइनस वन, वापस फिर से इसमें से x माइनस करोगे तो x तो हट जाएगा, बचेगा क्या माइनस वन, माइनस वन में से ये माइनस करोगे बिल्कुल पिछले कैलकुलेशन की तरह बचेगा क्या, इसमें से ये माइनस करोगे तो माइनस का x। अब आंसर लिखने जाएंगे minus x upon minus one, तो आंसर क्या आ जाएगा x। आप इसको बेसिक से सॉल्व करोगे आपको ये आंसर मिल जाएगा x। बढ़ेंगे आगे, हाँ अब इसमें डिवाइड का क्वेश्चन आ जाता है। डिवाइड का क्वेश्चन प्लस और माइनस से अलग होता है, बिल्कुल सीधे सीधे ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। इसको देख लेते हैं क्या होगा। डिवाइड का मतलब होता है कभी भी फ्रैक्शन में अगर डिवाइड आ जाता है उसका मतलब होता है उसे पलटकर लिख दिया जाएगा, सिर्फ कहानी होती है उसे पलटकर लिख दिया जाता है इनटू में। तो यहाँ पर हम देखेंगे डिवाइड का साइन है, सॉल्व करते हैं इसको स्टेप बाय स्टेप आपको समझा देते हैं। One divided by one upon one divided by one upon one divided by one by x. अब इसको भी सॉल्व करने का बहुत ज़्यादा जगह आपकी कंज्यूम ना हो तो सॉल्व करने का तरीका हो जाएगा। इसमें स्टेप्स कितने, तीन स्टेप है, थ्री स्टेप्स है, तीनों स्टेप हम अलग अलग सॉल्व करेंगे। देखो ये पलट जाएगा, क्या हो जाएगा एक्स अपॉन वन, और किस में हो जाएगा इंटू में हो जाएगा, तो ये क्या बनेगा इस स्टेप में एक्स। इस स्टेप का आंसर क्या आ जाएगा, एक्स आंसर आ जाएगा। अब ये एक्स, ये पूरा क्या हो गया, एक्स हो गया। वन अपॉन एक्स का मतलब क्या होगा, वन अपॉन एक्स पलट जाएगा, इन, ये इंटू साइन हो जाएगा तो हो जाएगा वन इंटू एक्स। फिर से क्या हो जाएगा ये एक्स, ये वन अपॉन एक्स है, डिवाइड का साइन हटेगा तो क्या हो जाएगा वन इंटू एक्स, फिर से क्या आ गया ये एक्स, तो इसका आंसर फाइनली क्या बना एक्स, और इज इक्वल टू में अच्छा ये सीधे आंसर ही लिख दिया इनने एक्स, तो इसका आंसर बन जाएगा एक्स। अब बेसिक से थोड़ा सा इसको बता देते हैं। सेकंड स्टेप देखो इसका, वन अपॉन वन इंटू एक्स, ये पलट जाएगा one into x upon one, लिखने का कोई मीनिंग नहीं है, ये तो हटा ही दो। फिर वन अपॉन एक्स है, ये फिर पलट जाएगा क्योंकि डिवाइड का साइन लगा है, डिवाइड का साइन लगा है, इंटू में कन्वर्ट होने के लिए क्या हो जाएगा, one as it is x upon one. इन दोनों का कोई भी मीनिंग नहीं है, वन अपॉन एक्स है, ये फिर से पलट जाएगा और ये साइन क्या हो जाएगा, into x upon one. One का कोई भी मीनिंग नहीं है, आंसर होगा आपका एक्स। ये बेसिक्स होता है। तो डिवाइड का अगर क्वेश्चन आ जाता है तो आपको बेसिक्स से उसे सॉल्व करना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें देखते हैं तीन स्टेप हैं, सभी जगह वन लिखा हुआ है। अब ऐसा जो क्वेश्चन होगा ये आपको बेसिक से सॉल्व करना ज़्यादा बेहतर होगा क्योंकि इसमें ऊपर क्या आ रहा है, फोर आ रहा है, ये इंटू वाले पार्ट में टू थ्री फोर आ रहा है, तो ये आपको बेसिक से सॉल्व करना पड़ेगा। बेसिक से सॉल्व करने में भी हम देख लेंगे, वही बहुत ज़्यादा स्टेप्स नहीं करना होगा, सिंपल किस तरीके से किया जाएगा ये देखें आप। One plus two by three, sorry two upon one plus three upon one plus four upon five. इसमें कितने स्टेप, एक दो और तीन, तीन स्टेप में आंसर आने वाला है अपना। तीनों स्टेप अपन सॉल्व कर लेते हैं अलग अलग। पहला स्टेप सॉल्व होकर क्या आएगा, पहला स्टेप फाइव वन जा फाइव प्लस फोर, पाँच एक हम पाँच और चार नौ, नौ बटा पाँच। अब अगले स्टेप में ये पलट के क्या हो जाएगा, वन प्लस पलट जाएगा, ये ये हो जाएगा फाइव अपॉन नाइन, नौ का यहाँ गुणा होगा, नौ और पंद्रह कितना हो जाएगा, चौबीस, twenty four by nine, twenty four by nine. ये फिर से क्या होगा, यहाँ पर ट्वेंटी फोर बाय नाइन ये पलट जाएगा, तो अगला स्टेप क्या हो जाएगा, two into nine by twenty, चौबीस एकम चौबीस, चौबीस और अट्ठारह, चौबीस और अट्ठारह कितना होगा, बयालीस, और नीचे कितना चौबीस, टू से कैंसिल आउट होगा ये, दो से काटोगे इसको ये बचेगा इक्कीस और दो से इसको काटोगे बारह, तीन से और कैंसिल हो जाएगा। अच्छा पूरे को छः से ही कैंसिल कर लो ना, सिक्स से कैंसिल आउट कर लेते हैं, सिक्स से कैंसिल आउट करेंगे ये सेवन टाइम्स होगा, ये फोर टाइम्स होगा, सेवन बाय फोर इसका आंसर आ जाएगा। याद रखेंगे हम इस तरह से सॉल्व करेंगे, ना कि पूरे क्वेश्चन को बार बार रिपीट करके लिखा जाएगा। पूरे क्वेश्चन को रिपीट करोगे कैलकुलेशन आपको लंबी सी लगेगी, पेज भरा सा लगेगा, ऐसा लगेगा पता नहीं आप क्या करने वाले हो। इस तरह से एक एक स्टेप से हम इसे सॉल्व कर लेंगे। आगे चलते अपन कोशिश की है कि सारे क्वेश्चंस इसके कवर कर लिए जाएं और कोशिश पूरी की गई है इसको कवर करने की। अब ये क्वेश्चन आया, इसमें y की वैल्यू निकालना है और वो किसी और जगह अपन को पुट करके फाइनल आंसर कैलकुलेट करना है। ये भी मेंस के पैटर्न का क्वेश्चन है ये। अब देखते हैं, सॉल्व करते हैं, वही कहानी इसके सॉल्व करने की, Ladder Fraction वाली, एक दो तीन चार।
वन और टू से कहानी को स्टार्ट किया है, चार स्टेप हैं और चारों प्लस में वन इंटू करने के लिए तो अपन इंटू की कहानी रखते ही नहीं है। प्लस करोगे दो और एक, तीन तीन और दो, पाँच पाँच और तीन, आठ आठ और पाँच, तेरह। तो यहाँ इस पूरे को सॉल्व करके कितना आया? Y is equal to आ गया थर्टीन बाय एट। अब चलते हैं, क्या पूछ रहा है हमसे? Two into thirteen by eight plus seven by four, ये कैंसिल होगा फोर, नीचे दोनों जगह फोर, एलसीएम लेना ही नहीं पड़ेगा, सीधे एलसीएम फोर आएगा, ये दोनों ऐड हो जाएंगे, तेरह और सात हो जाएगा बीस और नीचे चार, चार से इसको कैंसिल आउट करोगे ये आ जाएगा आंसर फाइव, आंसर फाइव हो जाएगा इसका। ये सॉल्यूशन होगा इसका। सिर्फ क्या किया, इस Ladder Fraction को सॉल्व किया थर्टीन बाय एट, वो बोल रहा है y की जगह क्या पुट कर दो थर्टीन बाय एट, टू से कैंसिल किया इसको फोर आ गया, thirteen by four seven by four, LCM लेना ही नहीं पड़ेगा, सीधे ऊपर ऐड करो ट्वेंटी और नीचे फोर, आंसर आ जाएगा फाइव। आगे चलते हैं, ये क्वेश्चन ये आपको लगभग हर बुक में मिल जाएगा ये क्वेश्चन, और इसी पैटर्न पर अभी रिसेंट में क्वेश्चन पूछा गया मेंस में, इसके अगला क्वेश्चन होगा वो। अब देखें अपन इस x को यहीं रखे रहते हैं, अपन इस पूरे पार्ट को उठा के इस तरफ ले जाते हैं, तो क्वेश्चन क्या बन जाएगा अपना, x is equal to two minus one upon one plus one upon, याद रखना ये पूरा एक नंबर की तरह काम कर रहा है, इसके आगे माइनस लगेगा, हर एक साइन अंदर चेंज नहीं होगा, ध्यान रखना पड़ेगा हमें। One plus one upon three plus one upon four, कितना है स्टेप, एक दो तीन चार स्टेप। देखो इसमें प्लस माइनस आ गया और इंटू करने की कहानी भी आ गई, तो इसमें सफिशिएंट चीज़ें हैं अपने लिए समझने के लिए। कहानी कहाँ से स्टार्ट हो रही है, वन और फोर से, फिर कितने चार स्टेप हैं इसमें, चार स्टेप में इंटू करना है, पहले स्टेप में और लास्ट स्टेप में अपन इंटू करने की कहानी लिख लेते हैं। पहले स्टेप में कितने का इंटू है, थ्री का इंटू है, और लास्ट स्टेप में कितने का इंटू है, टू का इंटू है। माइनस कहाँ पर लगा है, लास्ट स्टेप में माइनस का साइन है, बाकी सभी जगह प्लस का साइन है। इसका इंटू पहले होगा, चार तीन बारह, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फिर प्लस लगाए तो प्लस पीछे वाले के साथ प्लस माइनस पीछे वाले के लिए होगा, चार तीन बारह, बारह और एक तेरह, थर्टीन, फिर इंटू वन है, इंटू वन है, तेरह एकम तेरह, पीछे वाला प्लस कर देंगे, तेरह और चार सत्रह, फिर इंटू वन है, सेवनटीन इंटू वन, सेवनटीन वन जा सेवनटीन प्लस थर्टीन, सत्रह एकम सत्रह और तेरह तीस, फिर उसके बाद इंटू टू है, थर्टी टू जा सिक्सटी, पीछे वाला क्या करना है, माइनस करना है, साठ में से सत्रह घटाओगे कितना बचेगा, तैतालीस, फोर्टी थ्री।
थर्टी इंटू टू सिक्सटी, पीछे वाला स्टेप माइनस करना है, ये माइनस का साइन लगा है, तो ये हो जाएगा आंसर इसका forty three by thirty. Forty three prime number है, किसी से कैंसिल आउट नहीं होगा, यही अपना आंसर बन जाएगा। उम्मीद है क्लियर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन, ये मेंस 2020 लिखा है, लेकिन ईयर 2020 है, मेंस 2019 का है ये। अब चलते हैं, सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। बिल्कुल वही कहानी पिछले क्वेश्चन जैसी, इस पार्ट को उठा के इस तरफ ले जाएंगे, माइनस का हो जाएगा, ये क्वेश्चन बन जाएगा x is equal to two minus one upon one plus one upon five plus one by two. As it is question है ये, इसके ऑप्शंस नहीं दे रखे हैं, सॉल्व करना है, मैं ऑप्शन से ये होने वाला भी नहीं है। अब चलते हैं, सॉल्व करते हैं इसको। फिर से वही एक दो तीन स्टेप का क्वेश्चन है ये, इसमें भी अलग-अलग सॉल्व करने के लिए आ गया। वन और टू से कहानी हमारी स्टार्ट हो रही है, तीन स्टेप इसमें हैं। और छोटा क्वेश्चन पूछा है, पहले स्टेप में इंटू फाइव है और लास्ट वाले स्टेप में इंटू टू है, यहाँ इंटू वन बीच वाला स्टेप, पहला वाला स्टेप प्लस अगला वाला स्टेप प्लस अगला वाला स्टेप माइनस। अब चलते हैं अपन इसके आंसर्स लिखने की तरफ। इंटू फाइव, दो पंजे दस, दस और एक ग्यारह, फिर वन टाइम करना है, एक बार करना है, लेकिन पिछला वाला जोड़ना है, ग्यारह और दो तेरह, फिर कितने से गुना, दो से तेरह दूनी छब्बीस, पीछे वाला क्या करना है minus, twenty six minus eleven twenty five, तो ये होगा ट्वेंटी फाइव बाय थर्टीन, ये आंसर बनेगा हमारा x is equal to twenty five by thirteen. अच्छा, तेरह दूनी छब्बीस हो जाएगा, ये ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स फिर माइनस इलेवन बन जाए, इलेवन और टू थर्टीन, ठीक है, ये हो जाएगा थर्टीन बाय, फिर से देख लेते हैं अपन इसको, इंटू फाइव किया इलेवन आ गया, ठीक है, पिछला प्लस किया इलेवन प्लस टू थर्टीन आ गया, थर्टीन इंटू टू ट्वेंटी सिक्स आ गया, पिछला स्टेप क्या है इलेवन, इलेवन माइनस करेंगे ट्वेंटी सिक्स में से कितना आ जाएगा फिफ्टीन, और फिफ्टीन बाय यहाँ फिफ्टीन आएगा, ये फिफ्टीन होगा, फिफ्टीन बाय क्या होगा आंसर थर्टीन, ये आपका आंसर बनेगा। सिर्फ किसका ध्यान रखना है, इंटू करना है और माइनस करना है, सीधे सीधे आंसर आ जाएगा, ये ऑप्शन में दिख जाएगा आपको। तो ये तो था रिसेंट का क्वेश्चन आपका। और देखते हैं एक क्वेश्चन और पूछा गया था अगले दिन में, ये सिंपल क्वेश्चन है आपको, ये आपके लिए होमवर्क मान सकते हैं आप, जो आपको सॉल्व करना है, बिल्कुल बेसिक से इसको सॉल्व करना है। कर ही देते हैं, देखते हैं।
इसमें टू ऊपर लिखा हुआ है, last step two plus two upon two plus two upon three plus two by three. अब स्टेप्स देखते हैं अपन, इसमें एक स्टेप ये हो जाएगा, दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप और फाइनल चौथा स्टेप। इसे अपन सॉल्व करेंगे, क्या आएगा लिखते जाते हैं। फाइनली डिवाइड करना है वो बाद में लिख देंगे। तीन का तीन में करोगे नौ, नौ और दो ग्यारह, इलेवन बाय थ्री। ये पलट जाएगा, क्या हो जाएगा two plus two into three by eleven, ग्यारह दूनी बाईस, बाईस और छः अट्ठाईस, ट्वेंटी एट बाय इलेवन। ये वापस पलट जाएगा two plus two into eleven by twenty eight, अट्ठाईस दूनी छप्पन, छप्पन और बाईस, फिफ्टी सिक्स और ट्वेंटी टू, ये हो जाएगा seventy eight by twenty eight. आप इसे सॉल्व कर सकते हैं, सिंपल कर सकते हैं, यहाँ पर सिंपल कर लेते हैं टू से, ये हो जाएगा थर्टी नाइन और ये हो जाएगा फोर्टीन। फिर इसको आगे देखें क्या है, टू अगले स्टेप में, तो ये पलट जाएगा, क्या हो जाएगा two into fourteen by thirty nine. अब इस पर चलते हैं अपन, लास्ट स्टेप पर चलते हैं। ये हो जाएगा twenty eight by thirty nine, one upon sorry, हाँ ये पलट जाएगा, पलट के क्या हो जाएगा, ये थर्टी नाइन नीचे आएगा और यहाँ डिवाइड में थर्टी नाइन है, डिवाइड की जगह ये इंटू में थर्टी नाइन है, इंटू में थर्टी नाइन होगा, यहाँ थर्टी नाइन इसीलिए आ रहा है, तो ये होगा twenty eight upon thirty nine और यहाँ इंटू में क्या है point three nine, point three nine point हटाएंगे, ये नीचे हंड्रेड आ जाएगा, थर्टी नाइन से थर्टी नाइन कैंसिल हो जाएगा। याद रखना ऐसे जो क्वेश्चंस होते हैं कैलकुलेशन वो करके देता है, लास्ट में स्टेप सिंपल हो, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन वो नहीं देगा। अब किससे कैंसिल हो रहा है, फोर से और कैंसिल हो सकता है, सेवन बाई ट्वेंटी फाइव, ये हमारा आंसर बन जाएगा। लगभग सभी बुक्स में ये वाला क्वेश्चन भी मिल जाएगा, इंटू में पॉइंट थ्री नाइन। देखेंगे आगे वन माइनस, अब ये प्लस माइनस में आ गया क्वेश्चन, लास्ट वाले स्टेप में ऊपर फाइव है, ये ध्यान रखेंगे। अगर आप ट्रिक से सॉल्व कर रहे हैं तो ये ध्यान रखेंगे ऊपर कुछ भी नहीं होना चाहिए। यहाँ पर हम ध्यान रखेंगे ऊपर दिख रहा है कुछ तो हम पूरा क्वेश्चन वैसा ना ले जाकर यहाँ तक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अगला जो स्टेप होगा वो हम बिल्कुल सिंपल तरीके से सॉल्व कर लेंगे, ऐसा नहीं होगा फ्लो में चलते जाएंगे कि मेंस के क्वेश्चन भी हो गए चलते चलते हैं फ्लो में। तो ये तीन स्टेप का क्वेश्चन है, वन से स्टार्ट हो रहा है, अगला थ्री, तीन स्टेप, फिर पहले स्टेप में टू का इंटू, अगले स्टेप में फोर का इंटू, अगले स्टेप में सेवन का इंटू, सभी जगह प्लस लिखा है और करते हैं जल्दी से। तीन दूनी छः, छः में एक जोड़ोगे सात, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस में तीन जोड़ोगे अट्ठाईस और तीन इकतीस, फिर इकतीस का सात गुना ये हो जाएगा दो सौ सत्रह, दो सौ सत्रह, टू सेवनटीन, और पीछे वाला स्टेप क्या है सात, दो सौ सत्रह और सात दो सौ चौबीस। तो यहाँ तक हम पहुँच गए one minus five upon two two four divided by thirty one. इसे पलट देंगे, क्या हो जाएगा one minus five into thirty one upon two two four, ये हो जाएगा वन सिक्सटी फाइव, ये हो जाएगा two two four minus one six one fifty five, one fifty five divided by two two four. Subtract करेंगे, घटाएंगे, क्या आ जाएगा घटाने पर, घटाते हैं इसको 224 में से 45 और 24, 69 डिवाइडेड बाय 224, ये हमारा आंसर बन जाएगा 69 बाय 224। ध्यान रखेंगे जैसे ही ऊपर कुछ स्टेप लिखा होगा सिंपल तरीके पर पहुंच जाएंगे, इसका ध्यान रखेंगे विशेष रूप से। अब लास्ट क्वेश्चन आज का जो पिछले मेंस में पूछा गया था। अब यहाँ देखो क्वेश्चन बिल्कुल उल्टा सा लग रहा है कि अब एक्स वाई जेड इसे सॉल्व करोगे बहुत कॉम्प्लेक्स सा हो जाएगा ये। अब इस क्वेश्चन को ट्रिक से, अब देखो बीच में टू भी आ रहा है तो सिंपल तरीके से सॉल्व करना पड़ेगा और बड़ी कॉम्प्लेक्स सा ये हो जाएगा। अब यहाँ से सॉल्व ना करके हम इसे अपोजिट सॉल्व करते हैं। हम ये जो पार्ट दिख रहा है इस पार्ट को सॉल्व करके ऐसा कुछ बनाने की कोशिश करते हैं और स्टेप बाय स्टेप हम चलते हैं। पहला स्टेप ऊपर वन होना चाहिए और नीचे सारी कहानी चलेगी। ऊपर वन होगा मतलब इस 29 को कहाँ लेके आना पड़ेगा, नीचे लेके आना पड़ेगा। तो करते हैं हम ऊपर बचा वन और नीचे 79 बाय 29। 29 से डिवाइड करोगे कितनी बार होगा, टू टाइम्स डिवाइड होगा, तो ये टू बचेगा कितना, 21 डिवाइडेड बाय 29। फिर अगला स्टेप क्या बोल रहा है, यहाँ x कितना आ गया हमारा, x हमें पता चल गया x is equal to two. अगले स्टेप में ऊपर वन बचना है मतलब पूरा का पूरा 29 नीचे चले जाना है। ठीक है, ले जाते हैं, जैसा कह रहे हो कर देते हैं। Two plus one upon twenty nine by twenty one. अब हमने डिवाइड किया इसको, कितनी बार डिवाइड हो रहा है ये, one upon two plus one upon, कितनी बार डिवाइड हो रहा है, वन टाइम्स डिवाइड हो रहा है पूरा वन टाइम्स, बचा कितना एट, और अपॉन में कितना अपॉन में कितना जा रहा है, 21। अब वो हमसे क्या बोल रहा है अगले स्टेप में, वो हमसे क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, यहाँ कितना बचाना है, ऊपर 2 बचाना है, 1 1 के बाद 2 बचना चाहिए, 1 1 के बाद 2 बचना चाहिए। तो इस 4 को अपन क्या लिख सकते हैं, 4 को ब्रेक कर देंगे, सॉरी 8 को अपन ब्रेक कर देंगे 2 इंटू 4 में, 2 यहीं छोड़ देंगे, बचे हुए 4 को नीचे ले आएंगे। कैसे ले आएंगे देख लेते हैं, दिखा देते हैं हम कैसे ले आएंगे। 2 प्लस 1 अपॉन ये 21 से डिवाइड किया था, 21 से इसमें भाग लगाया था, एक बार गया था, गया था, बचा था 8, एज इट इज़ अपन ने लिख दिया था। अब 2 ऊपर छूट गया, 1 प्लस 2 ऊपर छूट गया, नीचे क्या गया 4, तो 21 अपॉन 4। 4 से इसमें भाग लगाओगे कितनी बार जाएगा, 5 बार जाएगा। 1 प्लस 2 अपॉन कितनी बार, 5 बार जा रहा है, बचा क्या, 5 बार जाने के बाद बचेगा 1 और नीचे 4। देखो लास्ट में 1/4 वाला स्टेप बचा। अब क्या क्या मिल गया हमें वो देखते हैं। देखो ये क्या होगा हमारा x और 1 क्या होगा y और 5 क्या होगा z। Two x plus three y minus z निकालना है, तो x कितना 2, 2 इंटू 2, y कितना 1, 3 इंटू 1, z कितना 5, 4 plus 3 7 minus 5 that will be 2, और यही पहला ऑप्शन दिया गया था। तो ये थे कुछ क्वेश्चंस जो Ladder Fraction में इजीली सॉल्व किए जा सकते हैं मेंस तक के। तो इस वीडियो में इतना ही, अगले लेक्चर में फिर से मिलते हैं। Thank you.